Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं katie roiphe के एक essay one day at a time को। But before proceeding with the video I would like to request you कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं देन चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर से शेयर करें और इस चैनल को ग्रो करने में हेल्प करें। So without wasting any time let us begin. तो आज की इस वीडियो में हम katie roiphe के एक essay one day at a time को डिस्कस करने वाले हैं। बट उससे पहले katie roiphe के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो katie roiphe एक अमेरिकन ऑथर और जर्नलिस्ट हैं जो कि नॉन फिक्शन की ऑथर के रूप में जानी जाती हैं। नॉन फिक्शन का मतलब होता है जो लिटरेरी वर्क रियलिटी के ऊपर बेस्ड होता है, मतलब जिसमें जो कैरेक्टर्स हैं, जो इवेंट्स दिखाए गए हैं वो रियल लोगों और रियलिटी के ऊपर बेस्ड होते हैं, एज़ कंपेयर टू फिक्शन जिसमें कि जो इवेंट्स और कैरेक्टर्स होते हैं वो इमेजिनरी होते हैं, जो राइटर ने अपनी ही इमेजिनेशन से खुद से क्रिएट किए होते हैं। ये जो ऐसे है, katie roiphe ने एक बुक लिखी थी actually in praise of messy lives, ये उसी बुक का एक पार्ट है। तो इस ऐसे की शुरुआत में कैटी बताती हैं कि वो इंटरनेट से मॉडरेटली एडिक्टेड हैं। अब इस वर्ड मॉडरेटली का क्या मतलब हुआ? मॉडरेटली मीन्स हम कह सकते हैं कि वो बहुत ज़्यादा एडिक्टेड नहीं है, पर हाँ वो एडिक्टेड थी, ठीक है। तो इस ऐसे में बेसिकली उन्होंने ये बताया कि कैसे वो इंटरनेट से एडिक्टेड थी और कैसे उन्होंने अपनी इस एडिक्शन को छोड़ा। तो वो ये सोचती हैं कि कैसा होगा कि उनके काम में इंटरनेट इंटरप्ट ना करे। आप, आप सपोज़ करो कि आप जब कोई काम कर रहे होते हो और उस काम के दौरान एक ऐसी सिचुएशन आ जाती है, एक ऐसी ट्रिकी सिचुएशन आ जाती है जिसे हमें, जिसमें हमें लगता है कि हम तो इस काम को कर ही नहीं पाएंगे, तो उस टाइम हमारा उस काम में मन नहीं लग रहा होता और हम इस सिचुएशन को एस्केप करने की कोशिश करती हैं। तो हो सकता है कि आप उस टाइम इंटरनेट चलाओ या फिर कुछ, कुछ और करो। सो सेम वे में ही कैटी के साथ भी ऐसा ही होता है और वो सोचती हैं कि कितना अच्छा होना कि काश उनके पास इंटरनेट हो ही ना। When her sentences got a little tricky. Sentences got a little tricky का मतलब है क्योंकि वो राइटर है ना, इसलिए राइटिंग के बारे में कह रही हैं। तो इस पर्पज़ के लिए ना उनको किसी ने एक सजेशन दी कि आप एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को यूज़ करो जिसका नाम कि फ्रीडम होता है, उसको यूज़ करो इस पर्पज़ के लिए, इंटरनेट से एडिक्शन को छुड़वाने के लिए। अब इस प्रोग्राम से क्या होगा, इससे होगा ये कि हमारा जो इंटरनेट है वो कुछ टाइम के लिए डिसेबल हो जाएगा और अगर हमें दोबारा से इंटरनेट को यूज़ करना है तो इस प्रोग्राम को पहले डिसेबल करना होगा।
लेकिन कैटी को ना ये आइडिया पसंद नहीं आता। अब क्यों नहीं पसंद आता? क्योंकि हम जो इंटरनेट से दूरी बना रहे हैं वो हम खुद से सेल्फ कंट्रोल से थोड़ा ना बना रहे हैं, वो तो वो प्रोग्राम है जो हमें कंट्रोल कर रहा है, है ना। लेकिन कैटी तो चाहती थी कि अगर कंट्रोल हो तो उनका सेल्फ कंट्रोल हो खुद से, तो इसलिए वो इस सॉफ्टवेयर वाले आइडिया को रिजेक्ट कर देती हैं। तो अब वो अपनी इंटरनेट इंटरप्शन को ख़त्म करने की जर्नी की शुरुआत करती हैं खुद से ही। तो जो फर्स्ट डे है, सबसे पहला दिन, जब उन्होंने कोशिश की कि इंटरनेट को यूज़ ना करें, तो उस दिन तो वो बड़ा ही इरिटेटेड फील करती है। ऑब्वियसली चाहे उनकी जगह पे कोई भी इंसान हो, कोई भी एडिक्शन हो जाए उसको, उस एडिक्शन को छोड़ने की कोशिश करोगे तो शुरुआत में तो अनकंफर्टेबल होगा ही। सिमिलरली कैटी के साथ भी ऐसा ही हो रहा होता है। उनको लग रहा होता है कि उनकी लाइफ में से कुछ मिसिंग है, उनका मन कर रहा होता है कि इंटरनेट चलाएं, लेकिन फिर वो खुद को रिमाइंड करवाती हैं कि नहीं, ऐसा नहीं करना, कुछ भी तो इंटरेस्टिंग नहीं है ईमेल में। बट प्रॉब्लम ये नहीं थी कि उनको कोई स्पेशल इंटरेस्टिंग ईमेल चाहिए था, बट एक्चुअली वो उस कनेक्शन को मिस कर रही थी जो कि इंटरनेट के थ्रू उनका वर्ल्ड के साथ बना हुआ था। वो बताती हैं कि उनके पास सभी बुक्स पड़ी थी, कप ऑफ कॉफ़ी भी था और उनकी विंडो में से सूरज भी दिख रहा था, मतलब काफ़ी अच्छा नज़ारा था। ये सब आइडियल वर्किंग कंडीशंस थी जिनमें कोई भी इंसान बड़ी आसानी से काम कर लेगा, लेकिन फिर भी उन्होंने एक भी डॉक्यूमेंट अभी तक नहीं खोला था। उन्हें लग रहा था कि ये जो एक्सपेरिमेंट कर रही हैं अपने आप के ऊपर वो काम नहीं कर रहा है, because all that that she was thinking about is not getting online. फिर अचानक से उनको याद आता है कि उन्होंने तो डायपर्स ख़रीदने हैं, ऑनलाइन शॉपिंग करनी है, आज का और अगले दस दिनों का वेदर भी चेक करना है। तो ये सब क्या था? ये सब ना एक तरीके से एक्सक्यूज़ेस थे इंटरनेट को यूज़ करने के लिए जो जो कि उनके मन में आ रहे थे। तो इसी सब में ना देखते ही देखते दो घंटे बीत जाते हैं। एट द एंड जब उनको रियलाइज़ होता है कि इतना टाइम वेस्ट हो चुका है, तो वो खुद से कहती हैं कि नहीं भाई, मैं चीटिंग नहीं कर रही, मतलब खुद से ही खुद को झूठ बोलती है, खुद को प्रिटेंड करने की कोशिश कर रही हैं कि मैंने चीटिंग नहीं की। फिर सेकंड डे, अब सेकंड डे क्या होता है कि वो मान लेती हैं, वो एडमिट कर लेती हैं कि खुद को ही खुद को ही एडमिट कर लेती है कि हाँ उन्होंने चीटिंग की थी। लेकिन दूसरे दिन भी वो फिर से अपना टाइम वेस्ट करती हैं, ईमेल चेक करती हैं, फिर फेसबुक भी चेक करती हैं, वो अपनी फ्रेंड की प्रोफाइल भी ओपन करके देखती हैं। बट जल्द ही उनको गिल्ट भी फील होता है कि उन्होंने क्यों फेसबुक चलाई, क्यों इंटरनेट को यूज़ किया। फिर उसके नेक्स्ट तीसरा और चौथा दिन, तो अगला जो तीसरा और चौथा दिन है वो वीकेंड के थे, सैटरडे और संडे। तो उन दिनों तो उनको टाइम ही नहीं मिला कंप्यूटर चलाने का, क्योंकि उनके घर पे सभी लोग थे, छुट्टी थी ना सबको।
तो फिर जो फिफ्थ डे है, फिफ्थ डे उन्होंने सोचा कि आज वो ऐसा कुछ नहीं करेंगी, चीट नहीं करेंगी, इंटरनेट नहीं चलाएंगी। उन्होंने इंटरनेट को यूज़ तो नहीं किया फिफ्थ डे, बट काफ़ी बोरिंग और बैरन सा फील हो रहा था उनको। वो सभी लोगों से जो भी इंटरनेट को यूज़ करते हैं उनसे अपने कनेक्शन को मिस कर रही थी। फिर जब सिक्स डे आता है तो वो नोटिस करती हैं कि वो अपना काम बिना इंटरनेट के बारे में सोचे हुए कर पा रही हैं अच्छे से। वो अब उस कनेक्शन को भी मिस नहीं कर रही हैं जो वो पहले मिस कर रही थी। तो वो फाइनली अनइंटरप्टेड वे में काम कर पा रही थी अब। और फाइनली जो सेवन डे है, सेवन डे पे वो बिल्कुल परफेक्ट फील करती हैं, उनके मन के अंदर शांति का, पीस का एक एहसास होता है। अब वो उस कनेक्शन को भी बिल्कुल भी मिस नहीं कर रही थी। एंड एट द एंड वो कहती हैं कि चलो अब एक हफ्ता तो हो चुका है and there is no need to be overly dramatic and just one click wouldn't hurt. So guys, that was all about this essay One Day at a Time by Katie Roiphe. So I hope you liked the video, and if you liked the video then do not forget to subscribe the channel and share it with your friends also. Thanks for watching.